Hello students, welcome to you all in your English class. Today we are going to discuss English worksheet of 8th class, worksheet number 9. Student अपना नेम लिखेंगे, क्लास टीचर का नेम लिखेंगे और ये आज की वर्कशीट आपकी twenty first October two thousand twenty की वर्कशीट है, ठीक है। वर्कशीट पढ़ने से बेटा पहले थोड़ा ध्यान रखें कि वर्कशीट में क्या पूछा गया है। वर्कशीट में क्या पूछा गया है, रीड the lesson tsunami. आपने लेसन सुनामी पर, लेसन पढ़ा है ट्वेंटी फाइव से थर्टी पेज तक आपकी हनी ड्यू बुक टेक्स्ट बुक में, ठीक है। जो हनी बुक हनी ड्यू की जो टेक्स्ट बुक है उसमें ट्वेंटी फाइव से थर्टी तक आपने सुनामी लेसन पढ़ा है, ठीक है। अगेन दोबारा से पढ़ना है, ठीक है। Follow the instructions and fill the grid. आपने इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए, जो इंस्ट्रक्शन दी हुई हैं उनको फॉलो करते हुए आपने इन फिलअप को भरना है, ठीक है। आपने दोबारा से एक बार फिर लेसन को रीड करना है, ठीक है। अब यहाँ पे फर्स्ट में क्या पूछा गया है, write the names of any five people as given the lesson tsunami. Lesson tsunami में जो पांच, पांच पीपल्स के नाम बताओ, पांच लोगों के नाम बताओ जो सुनामी में लेसन में आए हैं। तो कौन कौन आए हैं बेटा, आपको पता है संजीव आए हैं, ठीक है, संजीव। और कौन आए हैं, मेघना आई थी, ठीक है, मेघना दो। और कौन हो गए, टेली स्मिथ भी थी, टेली स्मिथ तीन हो गए। और कौन थे, अलमस थी। और कौन था, गैले भी था, गैले जिसके डॉग थे। और इग्नेशियस भी तो एक पर्सन था ना जिसने सबसे पहले, इग्नेशियस का ही जिक्र आता है, इग्नेशियस, ठीक है, इग्नेशियस जिसने अपना टेलीविज़न नीचे उतारा था, ठीक है। अब सेकंड नंबर पे देखिए, सेकंड में क्या पूछा गया है, name four places as given in the lesson tsunami. आपने पांच, सॉरी चार प्लेसेस, चार जगहों के नाम बताने हैं जो सुनामी लेसन में आए हैं। जो सुनामी लेसन में कौन से कौन से जगह का नाम हुआ है, अंडमान निकोबार का हुआ है, ठीक है, अंडमान निकोबार। और कौन सी जगह हुआ है, कैमरोटा, वो है ये कैमरोटा। और क्या हुआ है, और आपका थाईलैंड का जिक्र आया था कि वो लड़की थाईलैंड से थी, ठीक है। ये पेन अच्छे से नहीं दिख रहा, थोड़ा दूसरा पेन ले लेते हैं। थाईलैंड, ठीक है।
और क्या आया था? पोर्ट ब्लेयर का ज़िक्र आया था कि पोर्ट ब्लेयर, ठीक है। तो आपने स्थान के नाम लिख देने हैं ऐसे, ठीक है। श्रीलंका आया था, श्रीलंका का वो द्वीप था ना, श्रीलंका, ठीक है। अब थर्ड में क्या है? थर्ड में है name five animals as given in the tsunami lesson. Lesson tsunami में पाँच आपने एनिमल्स के नाम बताने हैं जो जिनमें एनिमल्स का जिक्र हुआ है। तो यहाँ पे आप क्या क्या लिख दोगे, क्या क्या लिख दोगे? एक तो बिफेलो थी, B U double F A L O, buffaloes, ठीक है, ये है ये बिफेलोज। गोट का जिक्र आया था, गोट्स। डॉग्स का जिक्र आया था, डॉग्स। लेपर्ड का जिक्र आया था, लेपर्ड। और कौन से एक, एक और एनिमल्स आया था, एलिफेंट, ठीक है। तो इनमें से आपने छांट के लिख देने हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, अब इसमें पूछा गया है कि आपका कि ऐसी तीन चीज़ों के नाम बताओ जो सुनामी लेसन में आई थी। तीन चीज़ें कौन सी कौन सी थी? एक तो इग्नेशियस ने अपना टेलीविज़न उतारा था ना नीचे, टेलीविज़न, ठीक है। और कहाँ से उतारा था? टेबल से, टेबल भी थिंग है ना। दो, एक चीज़ और आप ढूंढ के लिख दो। वुडन डोर का जिक्र आया था कि वुडन डोर, ठीक है। टेलीफोन का जिक्र आया था, टेलीफोन, तो आप क्या लिख दोगे? टेलीफोन। तो तीन चीज़ें हो गई ना आपकी, ठीक है। अब नेक्स्ट देखें, write any three words phrase related to water. Water से रिलेटेड तीन चीज़ों के नाम लिखने हैं जो लेसन में आई हैं, ठीक है। क्या क्या आई है देखो, सुनामी लेसन में क्या क्या आया है? सी आपका समुंदर है, ठीक है। कोस्ट किनारा, किनारा भी तो समुंदर पे ही होता है ना पानी का, ठीक है। और क्या था? ओशियन, ठीक है। तो ये आपको और भी बहुत सारे वर्ड मिलेंगे जो पानी से रिलेटेड होंगे, वो आप लिख सकते हो, ठीक है। और आपका लास्ट है, लास्ट में क्या है? Simple past tense. Simple past में क्या होती है? वर्ब की सेकंड फॉर्म होती है और सिंपल प्रेजेंट में फर्स्ट फॉर्म होती है, ठीक है। आपने सिंपल पास्ट टेंस के find out any eight verbs, आठ वर्ब ढूंढनी है जिनमें आपको सुनामी लेसन में आपको पा-, सिंपल पास्ट टेंस दिखे। सिंपल पास्ट यानी वर्ब की सेकंड फॉर्म, ठीक है। ध्यान रहे कि हैड हैज have नहीं होना चाहिए उसके पास, सिर्फ सब्जेक्ट, सिर्फ सब्जेक्ट के बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म। पास्ट टेंस आप कर चुके हो, ठीक है। तो पास्ट टेंस देखो कौन सी कौन सी आई थी, एक तो स्टार्टेड, ठीक है, एक सा, लेसन में से ढूंढनी है बेटा, अपनी मर्जी से नहीं लिखनी है, लेसन में से ही देखी है मैंने भी ये टुक, ठीक है, तीन हो गई। और क्या थी, सेंस थी, उसने सेंस किया, उसने समझा, केम, ठीक है, स्टॉप्ड, छः हो गई। और क्या थी, रश्ड, कि वो दौड़े, मैट, मिले, रैन, दौड़ रहे थे, ठीक है, सेव्ड, तो ये बहुत सारी वर्ब हो जाती हैं आपकी, ठीक है, सेव्ड, सेव्ड, ठीक है, ऐसी बहुत सारी आपकी वर्ब है जो जैसे रिमेंबर, रिमेंबर होता है याद रखना, और रिमेंबर्ड यानी याद रखा, सेकंड फॉर्म, ठीक है। तो ऐसी ऐसी वर्ब की सेकंड फॉर्म बहुत सारी है, तो उसमें से आपने छांट के आठ वर्ब की फॉर्म लिख देनी है। तो ये थी बेटा आज की वर्कशीट, आप I hope आपको समझ में आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब करें अगर नहीं कर रखा तो वीडियो को लाइक करें। Thank you.